हावडा मुंबाई के बीच चलेगी बहत्तर नई ट्रेन और इस वीडियो अपडेट में हम जानेंगे या बहत्तर ट्रेन कौनसी होगी जो कि इस रूट पर रेलवे दावडानी के तैयारी कर रही गया है लेटेस्ट वीडियो अपडेट का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनलों को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको साड़ा रेलेवे नूज का अपडेट मिलता रहे इसके अलाबा कोई अन रेलेवे नूज का अपडेट जानना चाते हैं या फिर अपने रेलेवे इस्टेसन का नूज जानना चाते हैं तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अवस लिखें हम नेश वीडियो अपडेट उसी कमेंट से रेलेटेड लाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं रेलेवे बोर्ड ने एक सो क्यावन निजी ट्रेनों को चलाने की घोशना कर दिया इसमें 109 रूट का चेन क्या गया जिसमें कि अब हावडा से मुंबई के बीच 50% ट्रेनों किया जाएगा यानि कि अब लगभग बहत्तर ट्रेन हावडा से मुंबई के बीच चलेगी एवं हावडा और मुंबई से खुलेगी रेलेवे अब ज्यादतर कारियों को निजी हातों में 100 पड़ी है सफाई, वाटरिंग, कैटरिंग, बेड रोल समेत कई, सुधाएं पहल पन करने का आदेश भी जारी कर दिया है, और लोगडॉन के पहले रेल मंत्राले ने सभी बड़े स्टेशन को निजी हातों में सौपने की योजना बनाई थी, इसमें निजी व्यक्ति को रेलवे स्टेशन को 45 साल के लिए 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 लिया जाना था, लेकिन यह योजना धरातल पर नहीं आ सकी, लोगडॉन में कई बड़े बड़े बदलाव हो रहे हैं और इसी बीच रेलवे ने एक बड़ा निर्नाय भी किया हैं, हावडा से मुंबई और मुंबई से हावडा के बीच कुछ ट्रेनों का संचालन तो सुरू होगा ही, इसके साथ ही निजी प् आपको सपर करने का मौका मिलेगा, इसके साथ ही डेलवे अब कुछ ट्रेनों की लिस्ट भी तयार कर रही है, जो कि जल्दी इस रूट पर वो कौन-कौन सी ट्रेन होगी इसका लिस्ट सामने आएगा, हाला कि डेलवे ने सपष्ट कर दिया है कि 109 रूट पर 150 नई निजी ट्रेन का संचालन शुरू होगा, लेकिन यह नहीं बताया कि हावरा से नई दिल्ली के बीच और हावरा से मुंबई के बीच कौन-कौन सी ट्रेन चलेगी, गरतलब है कि इस रूट पर जल्दी एक नई लिस्ट फिर से तयार की जाएगी और रेलवेस की तयारी कर रही है, ट्रेनों को गती तेज देने के लिए यहाँ पर ट्रेक को दुरुस्त बिक किया जा रहा है, और कोच को भी उस हिसाब से ढाला जा रहा है, जिस का रेन यह ट्रेन अब नई रप्तार से चल सेकेगी, इस रूट पर ट्रेनों की रप्तार बढ़ेगी और सफ़र करने में कम स अनकाड़ी देंगे तब लेकले इस वीडियो को सेयर कटके चैनल को सब्सक्राइब आवसे कर लें